आप सभी का स्वागत है तिवारी एकैडमी में कैसे हैं आप लोग? मुझे उम्मीद है कि बहुत ही स्वस्थ होंगे और जहां भी होंगे वहां मज़े कर रहे होंगे है ना? चलिए आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं क्लास फोर्थ यानि कक्षचार में एवियस यानि परियावरन अध्यन में चैप्टर टू यानि पाठ दो की तो शुरू करते हैं और देखते हैं कि क्या दिया है हमें चैप्टर टू में क्या दिया है? भाई आपको इस्क्रीन पर दिख रहा होगा सबसे पहले चैप्टर का नाम है ना? नाम में दिख रहा है लिखा हुआ है कान कान में ठीक है? तो अब पढ़ना शुरू करते हैं और देखिए ये हमारे सामने दिया है एक बहुत ही खूपसूरत और मज़ेदार चित्र इस चित्र में हमारे सामने एक प्रश्ण पूछा गया है क्या आप उस प्रश्ण को पढ़ पा रहे हैं? प्रश्ण है मेरे कान किस के पास है? ठीक है ना? मेरे कान किस के पास है? दरसल ऐसा यहां पर इसलिए लिखा गया है क्यूंकि यहाँ पर जो जानवर है उनके कान बदल दिये गए है देखिए हाथी के जो कान है क्या आपको वो हाथी के लगते है नहीं न ऐसे ही खरगोश के जो कान है क्या आपको वो खरगोश के लगते है नहीं न तो चलिए देखते हैं कि किस के पास किस के कान यहाँ पर लगे हुए हैं तो मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है कि जो हाथी के पास कान लगे हुए हैं दरसल वो चूहे के हैं यहाँ पर क्या लिखा है पहले पढ़ते हैं क्या ये चितर अजीब लग रहे हैं? बिलकुल लग रहे हैं. चितर बनाने वाले ने जानवरों के कान उलट पुलट कर दिये हैं. कान को सही जानवर के साथ जोड़ो, नीचे लिखो. किस जानवर के सिर पर किस के कान है? तो चलिए, अभी लिखते हैं और देखते हैं कि आखिर किस के पास में किस के कान दिये हुए हैं. है ना? मैं एक काम करता हूँ, आपके सामने यहां लिख देता हूँ, ताकि आपको समझने में आसानी हो. ठीक है? तो जैसे हाथी के पास चुहे के कान थे, ऐसे ही खरगोश के किस के कान है, आप समझ गए ना? बिलकुल सही, यह कान है किस के? मैं आपके सामने लिखता हूँ, पढ़कर बताईए मैंने क्या लिखा है? जरा पढ़िए तो, बिलकुल सही, यह है जिराफ है ना? ठीक है. फिर है चुहा, चुहे के पास किस के कान है? अभी देखते हैं, यह है हमारा चुहा, और इसके पास कान है, किस के? बिलकुल सही पढ़ा आपने, कुत्ते के कान है ना? डॉक के, अब जिराफ को देखिए, जिराफ के पास तो यह बड़े वाले कान है, किस के हो सकते हैं? बताईए तो, बिलकुल सही, हाथी के कान, है ना? ठीक है अब बारी आती है कुट्टे की यानी डॉक की तो डॉक के पास यानी कुट्टे के पास किसके कान दिखाई दे रहे है बिलकुल सही ये कान है क्या लिखा मैंने पढ़ो तो खरगोश है ना खरगोश के कान है फिर है भैस तो भैस के पास किसके कान दिखाई दे रहे हैं? ये कान किसके दिख रहे हैं आपको? बिलकुल सही, मैं है लिखता हूँ हिरन है न? और हिरन के पास किसके कान है? तो ये कान दिखाई दे रहे हैं भैस के दोनों ने अपने कान बदल लिए ऐसा लग रहा है ठीक है तो ये exercise तो हमारी पूरी हो गई अब हम आगे बढ़ते हैं अब यहां लिखा है अलग-अलग जानवरों के कान अलग-अलग तरह के होते हैं आपने भी कई सारे जानवरों में अलग-अलग तरह के कान देखे होंगे है ना आपको पता है कि कौन से जानवर के कान कैसे होते हैं अब सूची में दिये गए जानवरों में से किनके कान तुम बाहर देख पाते हो और किनके नहीं उनके नाम तालिका में लिखने है तो चलो तालिका में अभी फटा फट नाम लिख देते हैं वो जिनके कान हमें बाहर दिखाई देते हैं उन्हें यहां लिखना है और वो जिनके कान हमें तालिका में दिखाई मतलब बाहर दिखाई नहीं देते हैं उनके नाम इस तालिका में लिखना है तो सबसे पहले हम उसके नाम लिखते हैं उनके नाम लिखते हैं उन जानवरों के जिनके कान हमें बाहर दिखाई देते हैं ठीक है? मैं लिखता हूँ आप पढ़िएगा सबसे पहले मैं आपर नाम लिखता हूँ हमारे चितरों के जानवर के है ना जो हमें चित्र में दिखाई दे रहे थे सब के कान दिख रहे थे है न तो उन सब के नाम लिख दूँ यहाँ पर मैं लिख देता हूँ हाथी और जिराफ और डॉग यानि कुत्ता और भैस और खरगोश और कौन था? हिरन इनके कान हमें इस पश्ट तौर पर बाहर दिखाई देते हैं है न? अब उन जानवरों के नाम लिखने हैं जिनके कान हमें बाहर दिखाई नहीं देते तो चलिए मैं उनके नाम भी लिख देता हूँ सबसे पहले मेरे जहन में जो नाम आता है वो है मचली का आपने देखा होगा मचली के कान बाहर नहीं दिखते है ना चडिया चडियाओं के भी मुझे कान नहीं दिखाई देते और चडिया के बाद नाम लिख देते हैं कवे का है ना और किसका नाम लिखे हैं हाँ बत्तक का भी नाम लिख देते हैं जिसके कान नहीं दिखते और इसके अलावा तोता तोते के भी कान नहीं दिखते बाहर और हाँ साप साप के कान भी नहीं दिखते है ना तो ये हो गए कुछ नाम उन जानवरों के जिनके कान बाहर दिखाई देते हैं और जिनके कान बाहर दिखाई नहीं देते हैं अब आगे लिखा है तुम्हें क्या लगता है जिन जानवरों के कान बाहर दिखाई नहीं देते उनके कान होते भी हैं होते हैं या नहीं तो आप सबसे पहले मुझे बताईए आपको क्या ल छुपे हुए होते हैं ठीक है अब देखो क्या लिखा है पहले उपर दिये गए चितर को देखो पहचान कर लिखो ये जानवर कौन कौन से हैं क्या तुम्हें इन जानवरों के कान दिखाई दे रहे हैं वास्तों में इन सभी के कान होते हैं लेकिन हमें बाहर से दिखाई नह मुर्गे को देख सकते हैं चिडिया, तोटा, बत्त, कउवा, है ना इन सबी को यहाँ पर देख रहे हैं हम मेंडग तो अब हमारे सामने यहाँ पर बताया है कि सबसे पहला प्रशन तो यही था कि हमें बताना है कि यह जानवर कौन-कौन से हैं है ना तो मुर्गी है, चिडि तो उनके कान ढमें दिखाई नहीं दे रहे है आप ऐसा लिख सकते या ठीक है इसके बाद में आगे बढ़ते हुए हमसे प्रश्न पूपता करो बहुते है और फाल नहीं को बहुत सारे नाम है ना तो जैसे मैं एकनाम यहां पर लिख दिया मच्छर िसार है नहीं देते ठीक है ना आपको दिखते हैं क्या इसके अलावा हंस का नाम आप यहां पर लिख सकते हैं और एक नाम आप लिख सकते हैं यहां पर मचली का है ना ठीक है फिर आगे लिखा है पढ़ो और लिखो इसमें हमें क्या बताया है कि ऐसे जानवरों के नाम लिखो जिनक हाथ ही जी के है ना हाथ ही यानि इलिफेंट इसके बाद में है पत्ते की तरह तो पत्ते की तरह कान किसके होते हैं पत्ते के जैसे पत्ते के जैसे कान होते हैं खरगोश के ये तो आप जानते ही है है ना हमने देखे थे अभी फिर लिखा है सिर के उपर किसके रहते हैं तो हि अब आगे लिखा है मैं पढ़ता हूँ आप ध्यान से सुनिएगा ठीक है आगे लिखते हैं कि तुम्हें पता है न कि कान सुनने में मदद करते हैं कुछ जानवरों के कान बाहर दिखते हैं और कुछ के नहीं पक्षियों के कान दिखते नहीं हैं लेकिन उनके सिरके दोनों फिर आगे लिखा है किसकी तवचा कभी तुमने जानवरों की पहचान की, उनके कानों से, अब कुछ जानवरों को उनकी खाल से पहचानने की कोशिश करते हैं, ठीक है, चितर में कुछ जानवर एबम उनकी खाल बनी है, यह हर जानवर का उसकी अपनी खाल से मिलान करना है, जानवरों के चितर में उनकी शरीर और खाल के डिजाइन भी बना सकते हैं तो चलिए मिलान करते हैं बड़ी आसानी से मिलान कर सकते हैं कि ये गिलहेरी की खाल है बड़ी आसानी से मिलान हो सकता है कि ये इसी चीते यानी शेर की खाल है बड़ी सरलता से मिलान कर सकते हैं कि ये हिरन की खाल है अब बचा एक ही है वो है शेर तो शेर की खाल का मिलान हम कर देते हैं यहाँ पर इसके साथ में ठीक है मैंने शायद एक मिलान गलत कर दिया यह इसके साथ होगा और यह मिलाना के शेर से हो जाएगा ठीक है, जानवरों की खाल पर डिजाइन उनके शरीर पर बाल होने के कारण होते हैं, है न, अब हम से आगे जो है, पूछा जा रहा है, क्या पूछा जा रहा है, क्या तुमने कभी ऐसे जानवर देखे हैं, जिनके बाल हट गए या हटा दिये गए हैं, सोचो, अगर उनकी ख कुछ को तुमने शायद देखा भी हो, है ना, तो इस सूची में सही जानवर की नाम हमें चाट कर लिखना है, यहाँ पर नाम किस किस के दिये हुए है, लोम्री, मेंडक, चूहा, मुर्गी, हाथी, कववा, बिल्ली, उूट, चिडिया, मोर, भैस, छिपकली, कबुतर, सुव बर्तक गाए, ठीक है, ओके, तो अब हमें क्या करना है, यह जो नीचे कॉलम बने है, उसमें नाम लिखने है, तालिका में, लिखते हैं, अभी लिख देते हैं, कान बाहर दिखाई देते हैं, उनके नाम, तो मैं लिखता हूँ, आप ध्यान से देखिएगा, ठीक है, मैं न सुवर, चुहा, गाए, उंठ, भैस, लोमडी, हाथे, ठीक है, ये नाम हो गए, फिर खाल पर बाल है, जिनके उनके नाम लिखिए, तो उनके भी नाम लिख सकते है, समान जानवरों के नाम लिख सकते हैं, यहाँ पर भी, ठीक है ना, जैसे, हाथी, लोमडी, भैस, उंठ, गाए, चूहा, सूर, और बिल्ली, ठीक है, फिर है कान बाहर दिखाई नहीं देते, किनके कान बाहर नहीं दिखते, तो मैं आपको बता देता हूँ, सबसे पहले जैसे, छिपकली, है ना, उसके कान नहीं दिखते, फिर बतक, उसके कान नहीं दिखते, फिर कबूतर, उसके कान नहीं दिखते, फिर मेंडक, उसके कान भी नहीं दिखते, और, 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 चिडिया, चिडिया के कान नहीं दिखते, और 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 मुर्गी मुर्गी के नहीं दिखते और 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 मौर मौर्गी नहीं दिखते पिर और किसके नहीं दिखते और किसके नहीं दिखते छिपकली, बतक, कबूतर, मेंडक और चुडिया, मुर्गी, मौर, कववा कववा भी एक नाम था उसमें यह हो गया फिर इसके बाद में खाल पर पंक है किस-किसी खाल पर पंक होते हैं तो देखिए, सबसे पहले मैं आपको बतर रहता हूँ बद्दक की खाल पर पंक होते हैं कबूतर, पक्षियों के नाम तो हमें लिखना ही है और नाम आजाएगा मुर्गी है ना तो यह कुछ नाम आजाएंगे तुमने भैस और गाये को कौन-कौन सी सूची में डाला है दूर से देखने पर क्या इनकी खाल पर बाल दिखते हैं अगर हो सके तो पास से देखो क्या खाल पर बाल दिखाई दिये अगर हाथ ही मिल जाए तो क्या तुम्हें उसकी खाल पर हाथ फेरने की हिम्मत होगी क्या तुम जानते हो कि हाथी की खाल पर भी बाल होते हैं जिन जानवरों के नाम तुमने उपर तालिका में लिखे है अब उनके बारे में और बाते जाने ठीक है ना अब समझ ये क्या लिखा है आगे लिखा है कि पता लगाओ इन में से कौन से जानवर अंडे देते हैं अंडे देने वाले जानवरों के नाम हरे बॉक्स में लिखो बच्चे देने वाले जानवरों के नाम लाल बॉक्स में लिखो ठीक है तो चलिए अभी लिख देते हैं कोई समस्या नहीं है सबसे पहले बच्चे देने वाले जान्मरों के नाम लिखते हैं ठीक है तो इसमें यहाँ पर नाम आ जाएगा गाए का चीते का और भैस का बिल्ली का ठीक है और हाथी का और हिरन का और किसका नाम आ सकता है गाए हो गया बिल्ली हो गई है ना चीता हाथी भैस हिरन चीता हाथी भैसरन भी हो गया और किसके नाम लिख सकते हैं हाँ एक नाम आप जिराफ का भी लिख लीजिएगा ठीक है और एक नाम आप लिख सकते हैं सूर का ठीक है ना इसके अलावा अब देखना ये है कि किसके नाम अंडे देने वालों के नाम हरे बॉक्स में लिखना है न, मुर्गी गलत लिख दिया मैंने, इसके बाद में, मुर्गी के बाद में कौन अंड़ा दिता है, हाँ, सांप, फिर नाम आप लिख सकते हैं, मेंडक का, फिर मचली, मचली अंड़ा देती है, फिर नाम आएगा चीटी, फिर नाम आएगा किसका, बत तक, ऐसे नाम आप यहां पर लिख सकते हैं, फिर आगे बढ़ते हैं, अब हरे बॉक्स में लिखे गए जानवरों के नामों को पिछली तालिका में ढूंड़ो और उनके नीचे रंग देखा कीचो, उसी तालिका में लाल बॉक्स के जानवरों क नाम उपर गोला लगाओ, तो क्या देखा तुमने, जिन जानवरों के कान बाहर दिखाई देते हैं, उनके शरीर पर बाल होते हैं, और वे बच्चे देते हैं, जिन जानवरों के कान बाहर दिखाई नहीं देते, उनके शरीर पर बाल नहीं होते, और वे अंडे देते हैं, सम ने ये है क्या तुमने अपने घर में या आसपास ऐसे जानवर को देखा है जिसने बच्चे दिये हैं उनके नाम अपनी कौपी में लिखो ठीक है तो इसके जवाब कैसे दे सकते हैं कि हाँ मैंने अपने घर में और आसपास ऐसे जानवर को देखा है जिसने बच्चे दिये ह उनके नाम क्या है? उनके नाम है चुहा, बिल्ली, कुत्ता, आदी, गाए को भी देखा है, है ना? ये सब नाम आप लिख सकते हैं अगर आपने देखा है तो, फिर अगला प्रश्न है, क्या तुमारे घर में आसपास किसी ने जानवर पाला है? तो हाँ, मेरे पास, खुद के पास, मैं अपना जवाब देता हूँ, एक पालतु कुत्ता है, ठीक है? तो आप ऐसा लिख सकते हैं, कोई होगा जिसने तोता भी पाला होगा, किसी ने गाए पाली होगी, है ना? फिर आगे है, वह कौन सा जानवर है? उसके बारे में हमें लिखना है, ठीक है? तो मैं अप के बारे में लिखता हूँ, उसका नाम है कुत्ता, है ना? वह कुत्ता है, इसके बाद में है, और मैं आपको बता दूँ कि मैंने उसका नाम रखा है, ठीक है? टाइगर नाम रखा है, क्या उसका कोई नाम है, उसका नाम लिखो तो इसको यहां की जगे, यहां लिखते हैं ताइगर नाम फिर लिखा है उस जानवर का नाम किसने रखा मैंने ही रखा मुझे पसंद था मैंने रख दिया उसे क्या खाना पसंद है तो मैं आपको बता दूँ कि उसे न अंडे खाना बहुत पसंद है फिर लिखा है उसे दिन में कितनी बार खाना देते हो तो मैं उसे दिन में तीन बार खाना देता हूँ फिर लिखा है उसके सोने का समय क्या है और वहा कितनी देर सोता है ठीक है तो मैं तुम्हें बता देता हूँ कि उसके जो सोने का समय है वो होता है चार से छे घंटे ठीक है इतना वो सोता है फिर आगे लिखा है क्या उसका खास तरह से ध्यान रखा जाता है कैसे तो मैं आपको बता दूँ कि हाँ उसका खास तरह से ध्यान में रखता हूँ मैं उसे नहलाता भी हूँ साफ भी रखता हूँ ठीक है फिर लिखा है क्या उसे गुस्सा आता है कब आता है तुम्हें कैसे पता चलता है कि वह गुस्सा है तो उसको गुस्सा आता है टाइगर को और जब वो किसी नय वैक्ति को देखता है तो भौकता है और वो क्या करता है जोर जोर से फिर भौकने लगता है फिर उसको शांत कराना पड़ता है ठीक है फिर आगे लिखा है उसके शरीर पर बाल है या पंग तो उसके शरीर पर बाल है है ना फिर आगे लिखा है कि उसके कान दिखाई देते हैं नहीं तो हाँ उसके कान दिखाई देते हैं है ना फिर आगे लिखा है कि क्या व वो अभी मतलब बच्चा है जादा बड़ा वो नहीं हुआ है फिर लिखा है कि वह जानवर बच्चे देता है या अंडे तो वो बच्चे देता है फिर लिखा है क्या उसके बच्चे है तो नहीं अभी उसके बच्चे नहीं है फिर आगे है कि उस जानवर का चितर बना और उ कि इस चित्र के जिन भागों में समसंख्या है यानी दो, चार, छे, आट लिखी है उनमें रंग भरने के बाद क्या उभर कर आया पहचानो और उसे जानवर का नाम लिखो तो इस पश्थ और पर दिखाई दे रहा है कि अगर जो समसंख्या है उनमें रंग भर देंगे तो एक डाइनसौर उभर कर आएगा आप करके देखिएगा है ना बहुत बहुत साल पहले धर्दी पर डाइनसौर थे लेकिन अब नहीं अब ये सिर्फ फिल्मों, फोटो और प पता करो, ठीक है तो देखो डाइनसौर जिस तरह का देखता है ना उस तरह का तो जान्वर मुझे एक ही दिखा है वो है छिपकली, द्यान से देखिएगा आपको पता चल जाएगा और दर्याई घुड़ा भी जिकर आता है कि जानवर वो जो है मिलता जुलता है और उसके कान दिखाई नहीं देते हैं, वो तो अंडे देती है, है ना, ये सारी बाते हम यहाँ पर लिख सकते हैं, ठीक है, आगे लिखा है इस जानवर को देखो, इसका नाम लिखो, क्या तुम जानते हो, ये हमारा राश्ट्री है, पशु है, फिर लिखा है, यह कहां रहत रहा है, ये बताओ, और दुनिया में इस जानवर की संक्या कम होती जा रही है, चर्चा करो, क्यों हो रही है, तो मैं आपको बता दू कि इसका नाम है बाग, ठीक है, इसका नाम क्या है, बाग, ये घने जंगलों में रहता है, और क्या हुआ है, जैसे से जन संक्या बढ़ इनके लिए कदम उठा रही है कि इन्हें ना मारा जाए ठीक है समझ गए आप तो मुझे उम्मीद है कि आपको ये पूरा का पूरा चैप्टर बहुत अच्छे से समझ में आया होगा है ना और आप जरूर इस वीडियो को शेर करिएगा अपने दोस्तों के साथ हमारी जल्दी मुलाकात होगी अगले वीडियो में अगले चाक्टर के साथ तब तक के लिए आप सभी को मेरा नमस्कार